हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Modest Maths में। फ्रेंड्स, आज ये Maths का जो Class from Home चल रहा है उसका आज ये 14 क्लास है। जी हाँ, आज ये 14वां क्लास है जिसमें आज हम लोग फिर से सीखेंगे, कुछ कुछ नए प्रश्न को देखेंगे और सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। दो वर्ष का साधारण ब्याज आठ सौ रुपये है तथा दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज आठ सौ बत्तीस रुपये है, तो ब्याज की दर क्या है? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एग्जाम में रिपीटेड है। तो हम लोगों के पास दो वर्ष का एसआई और दो वर्ष का सीआई मिला हुआ है। ये है आठ सौ रुपये और ये है आठ सौ बत्तीस रुपये। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि साधारण ब्याज जो है वो फिक्स होता है और एक साल का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है। ध्यान देना ये चीज़ को। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन को एकदम आप लोग को बेसिक लेवल से समझाता हूं तो बिल्कुल अच्छी तरह से समझें और वीडियो को पूरे अंत तक जरूर देखें। आधा देखिएगा फ्रेंड्स तो आधा ही सीखिएगा, पूरा नहीं देखिएगा तो पूरा नहीं सीखिएगा, इसलिए वीडियो को पूरे अंत तक जरूर देखिए। तो देखिए आठ सौ दो साल में है तो एक साल में चार सौ और चार सौ ऐसा लगा होगा। इसमें कैसे लगा होगा, चार सौ रुपया लगा होगा पहले साल में, जबकि दूसरे साल में लगा होगा चार सौ बत्तीस रुपया, क्योंकि दूसरे साल से ब्याज में भी ब्याज लगने लगता है, दूसरे साल से ब्याज में भी ब्याज लगता है। तो अब देखिए ये सिंपल सा चीज़ है कि जो बत्तीस रुपया ब्याज लगा एक्स्ट्रा, ये किस पे लगा होगा, तो ये ब्याज पे लगा होगा। और इससे पहले कितना ब्याज था, इससे पहले का जो है चार सौ रुपये का ही तो ब्याज था, मतलब चार सौ रुपया पे ही हम लोगों को बत्तीस रुपया देना पड़ा है अतिरिक्त। तो इसका कंपेयर कर देना चार सौ से बस, और परसेंटेज निकालना है तो इंटू कर देना है सौ। काट दीजिए, दो जीरो से दो जीरो कटता है, चार से कटता है ये आठ बार में। इसका मतलब क्या हुआ कि आठ प्रतिशत हम लोगों के लिए इसका दर है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स वीडियो को अच्छी तरह से देखें और क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझें। कहीं कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। चलिए फ्रेंड्स, सेम क्वेश्चन है ये आप लोगों के लिए। इस क्वेश्चन को वीडियो को पॉज करके सॉल्व करें और इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें फ्रेंड्स।
400 लीटर अल्कोहल और पानी के मिश्रण में 10% पानी है, इसमें कितना पानी मिलाया जाए कि 20% पानी हो जाए। देखिए इसका बहुत ही शानदार ट्रिक है जो मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो ध्यान दीजिएगा। देखिए हम लोग के पास दो पट दो चीज़ें, एक है अल्कोहल, एक अल्कोहल है और एक है पानी। तो शुरू में क्या है, 10% पानी है, तो 90% क्या होगा, क्योंकि कोई भी चीज़ जो है अपने आप में स्टार्टिंग में जो है ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स 100% होता है। कोई भी चीज़ जो है वो अपने आप में 100% होता है स्टार्टिंग में। फिर बाद में करना कितना है हमको इसको, तो इसमें हमको पानी मिलाना है और कर देना है इसको 20%। तो अब ये कितना हो जाएगा, 80%। तो अब इसमें आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि जो भी कमी या वृद्धि कर रहे हैं हम लोग, मतलब कि जो मिला रहे हैं या निकाल रहे हैं, उस चीज़ को आपको छोड़ देना है। तो जैसे हम लोग यहाँ पानी का मिलाना कर रहे हैं काम, तो इस चीज़ को आपको नहीं लेकर के चलना है, इसको भूल जाना है आपको, आप सिर्फ इससे काम करना है, ये चीज़ ध्यान देना है आपको। तो कैसे करना है, 400 इंटू नब्बे और बटे में अस्सी, एक जीरो से एक जीरो काटिए, आठ से काटिए, पाँच बार में चालीस और एक जीरो, पाँच नौ में पैंतालीस, तो चार सौ पचास आ रहा है। इसका मतलब देखिए पहले से चार सौ था और अभी चार सौ पचास हो गया, मतलब हम लोगों को कितना लीटर मिलाना होगा वहाँ पे एक्स्ट्रा, पचास लीटर पानी वहाँ पे डालना होगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आया होगा फ्रेंड्स, कहीं कोई परेशानी नहीं हुई होगी। चलिए ये सेम क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, वीडियो पॉज करें जल्दी से और इसे सॉल्व करके इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। आठ हज़ार रुपये की राशि ए तथा बी में इस प्रकार बांटी जाती है कि बी को ए से तीन गुनी राशि मिलती है, तो बी की राशि क्या है। देखिए अच्छा क्वेश्चन है ये भी। टोटल आठ हज़ार रुपये है, तो पहले भी हम लोग ए और बी दो पार्टनर है ऐसा मान लीजिए। तो क्या बोला था कि बी को ए से, अब ए को कितना मिलता है पता तो नहीं है, तो हम लोग चलिए ए को मान लेते हैं कि एक्स मिलता है, तो उस हिसाब से बी को तीन गुना बोला था, मतलब कि तीन एक्स मिलता होगा। अब टोटल राशि कितना था आठ हज़ार, तो इससे तो पैसा मिलेगा ना इसको बी को। तो चलिए बी के लिए निकालते हैं कितना राशि मिलेगा इसको। तो आठ हज़ार में से बी का हिस्सा कितना था, थ्री एक्स था, और बट्टे में जो है दोनों को जोड़ करके लिखते हैं, इस दोनों को ऐड करके, तो तीन एक्स और एक एक्स कितना हो जाएगा, चार एक्स हो जाएगा। तो एक्स और एक्स कैंसिल करते हैं, चार से काटते हैं फ्रेंड्स इसको दो बार में, तो दो तीय हो जाएगा छः हज़ार। तो छः हज़ार देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आई होगी, कहीं कोई परेशानी या दिक्कत नहीं हुई होगी।
चलिए ये सेम क्वेश्चन अब आप लोगों के लिए है, वीडियो को जल्दी से पॉज कर लें और इसे बना करके इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। देखिए फ्रेंड्स, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है एग्जाम में, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। किसी बाल्टी में 60% भरी होने की तुलना में 80% भरी होने पर 10 लीटर, देखिए पहले 60 लीटर था, फिर बोलता अगर 80% भर दें तो 10 लीटर अधिक पानी आता है। क्वेश्चन को फ्रेंड्स समझ लीजिए पहले अच्छी तरह से। बार बार आप लोग को मैं बोलता हूं कि क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझिए, वीडियो को अच्छी तरह से देखें फ्रेंड्स, क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझें और उसके बाद ही क्वेश्चन को आप आगे बनाएं। तो देखिए 60% पहले था भरा हुआ और पानी कितना था उससे हमको कोई मतलब नहीं है। अब कितना भर दिए हम लोग, 80%। तो करना कैसे हम लोग को डिफरेंट निकालना है कि 80% माइनस 60% बराबर कितना लीटर है, 10 लीटर। इसका मतलब हुआ कि 20% बराबर 10 लीटर है। तो हम लोग को 100 लीटर निकालना, 100% निकालना है। तो ये जो 10 है, पता है हम लोग को कितना परसेंट है, 20%। डिवाइड कर दिए दोनों को तो 1% का वैल्यू आ गया 1% का। अब इंटू कर देंगे 100 से तो 20 से कट जाएगा ये फ्रेंड्स 5 बार में, 5 को 10 से इंटू कर देंगे तो हो जाएगा 50, मतलब कि 50 लीटर। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। एग्जाम में अगर ऐसा ऐसा क्वेश्चन आए तो आप जरूर बना लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, ये सेम क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, वीडियो को पॉज करके जल्दी से बनाएं और इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। देखिए फ्रेंड्स, ये अनुपात का क्वेश्चन है। ए अनुपात बराबर ए अनुपात बी बराबर दिया है तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी बराबर दिया है आठ अनुपात नौ। पूछा है हम लोगों से ए अनुपात सी का वैल्यू क्या होगा। तो देखिए इसे कैसे बनाना होता है, ऐसे लिखना है आपको, ए अनुपात बी बराबर दिया हुआ है कितना, तीन अनुपात चार। सबसे पहले ये ध्यान दे देना है कि देखिए यहाँ बी जो है खत्म हो रहा है, बी का अनुपात क्या है, चार है। अब ये देखना है क्या बी का अनुपात यहाँ पे जो है वो भी चार है क्या। अगर वो रहेगा तो हम लोगों को कुछ नहीं करना है, बस ए और सी का वैल्यू जो है बैठा देना है। लेकिन ऐसा तो नहीं है, यहाँ चार है और यहाँ आठ है, ऐसा रहने पे हम लोगों को ये काम करना है जो भी हम लोग कर रहे हैं। तो बी के बाद है ऐसा सी, अब बी और सी का वैल्यू कितना है, देखिए आठ है यहाँ पे और अनुपात यहाँ पे है नौ, लिख लेना ऐसा। अब क्या करना है, जहाँ जहाँ खाली जगह वहाँ भर दीजिए इसी को, चार यहाँ आ जाएगा, ये आठ यहाँ आ जाएगा। अब हम लोग से पूछा ए और सी का है, तो ए और सी ये आठ तिया चौबीस इंटू कर देना अब, और नौ चौके छत्तीस।
तो 24 और 36 किसी एक टेबल से कट सकता है क्या? जी हाँ, कट सकता है। 12 से दो बार में, 12 से तीन बार में। अब तो नहीं कट सकता, तो दो अनुपात तीन, option number D. Friends, question अगर आप लोगों को अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं, तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक करें और अपने अधिक से अधिक स्टडी ग्रुप में दोस्तों में शेयर करें। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल में नए स्टूडेंट हैं तो हमसे भी तुरंत जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे सभी इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए सबसे पहले। चलिए फ्रेंड्स, ये सेम क्वेश्चन है अब आप लोगों के लिए। वीडियो को पॉज करें और इसका सही आंसर बना करके कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।